हलो वचो कैसे हैं, welcome to KKS Physics Channel, class 12th Electro-Static Series में आज का हुमारा topic है बच्चों Electric Field Due to Electric Dipole हमें Electric Dipole के करण Electric Field के लिए formula derive करना है उसमें हमारा first point है at axial line डाइपोल की axial line पर हमको electric field के लिए formula डिराइब करना है देखो ये डाइपोल है minus q and plus q दो point charge है यापर दोनों के बीच की हम distance क्या लेते हैं 2 है जो की बहुत ही small होती है इस डाइपोल के midpoint से ये midpoint आपचाओ इस डाइपोल के midpoint से इसकी axial line ये axis होती है इसकी axial line पर कोई point है m जिसकी डाइपोल के midpoint से distance कितनी है small r इस point पर हमको electric field के लिए formula डिराइब करना है ठीक है निये कैसे करेंगे अपन देखो ये दो point charges है हमने point charges का electric field पड़ा है k q y r square ठीक है निये तो हम दोनों point charges का यहाँ पे अलग-अलग field निकालेंगे उनकी direction देखेंगे direction के according हम net field निकालेंगे ठीक है यह हमारा process रहेगा तो हमें दोनों point charges के कारण यहाँ पे अलग-अलग field निकालना है उसके लिए हमको इन दोनों point charges की इस point से distance पता होनी चाहिए तो हम सबसे पहले distance निकाल लेते है देखो plus q charge से यहाँ तक की distance क्या हो जाएगी सोचो देखो यहाँ से और यहाँ तक की distance कितनी है r उसमें से यदि मैं यह distance minus कर दूँ तो मिर पास यहाँ से और यहाँ तक की distance हा जाएगी plus q से n तक की और ये distance है कितनी 2a की half मतलब a ये distance a है और ये वाली distance भी कितनी है a तो देखो r में से मैं a minus कर रहा हूँ तो यहां से यहां तक की distance आ गई मेरी r minus a बलो clear है plus q से m तक की distance कितनी आई r minus a r में से a minus कर दी ऐसे ही minus q चार्ज से distance कितनी हो जाएगी देखो यहां से यहां तक r और उसमें कितना add करना है a तो total distance कितनी हो गई r plus a r plus a तो हमने दोनों point charges की इस point से distance निकाल लिए ठीक है अब दोनों point charges का अलग-लग field निकाल लेते हैं सबसे पहले plus q charge के color field निकालते है field due to plus q charge उसको हम e plus माल लेते हैं बच्चों क्या माल लेते हैं e plus ठीक है formula कौन सा लगा होगी k q upon distance का square k q upon distance कितनी है plus q से यां से यां तक कि r-a तो r-a का whole square clear यह तो आगेस का magnitude अब अगर direction की बात करें तो हम जानते हैं plus q charge के color field किदर होता है बच्चों outward होता है तो plus q charge के color निकालते हैं यहां पर field की direction बनाऊंगा तो किदर बनाऊंगा plus q से दूर outward यह direction हमने बना ली e plus की ठीक है e plus vector plus q charge से outward ठीक है इसी तरीके से minus q charge के color field due to minus q charge e minus यहां पर भी formula कौन सा लगेगा point charge वाला kq upon distance का square distance कितनी है r plus a तो formula होगा बच्चों k q upon r plus a whole square clear और इसकी direction किदर होगी minus q charge के current field किदर होता है बच्चों inward तो यहां से field जाएगा अंदर की तरफ m point से field किदर जाएगा अंदर की तरफ m point से field किदर जाएगा अंदर की तरफ e minus clear तो हम देख रहे हैं कि दोनों charges के current जो field है वो opposite direction में है magnitude तो यहां निकाल लिए अपने direction क्या दिख रही है opposite अपने को net field निकालना है तो net electric field कितना हो जाएगा बच्चों net electric इसको मैं e axis लिख देता हूँ ठीक है तो दोनों vector opposite direction में है तो क्या करेंगे अपन इनके magnitude minus करेंगे r is equal to p minus q vector में पढ़ते हैं पन तो अच्छा ज़्यादा कोन है इन दोनों में से e plus है या e minus है obviously e plus ज़्यादा है क्यों क्योंकि ये plus q charge pass में है तो इसका field क्या होगा ज्यादा होगा इसलिए ये vector क्या बनाया है अपने थोड़ा बड़ा बनाया है ये vector क्या बनाया है? छोटा बनाया है इसका magnitude ज्यादा है तो इसमें से E plus में से E minus को less करेंगे E plus minus E minus अब value put कर देते है E axis is equal to E plus की value क्या है बच्चों? KQ by R minus A का whole square minus KQ by R plus A का whole square clear? इसको solve कर लिंगे answer आजाएगा E axis KQ common 1 upon R minus A whole square minus 1 upon R plus A whole square E axis is equal to KQ 2 L C M क्या रहा है बच्चों? L C M के दोने से क्या से लिख लेते हैं? R minus A whole square R plus A whole square इसमें क्या बच्चेगा? R plus A whole square minus इधर क्या बचेगा? R minus A whole square clear? E axis is equal to KQ whole square solve करो R square plus A square plus 2 R A minus R minus A whole square solve करो R square plus A square minus 2 R A इन दोनों को आपस में multiply कर दो A minus B A plus B A square minus B square हो जाएगा R square minus A square और whole square हैं दोनों पर clear? अब देखो bracket के बार minus है bracket हटाओ तो अंदर के sign क्या हो जाएगे बच्चों? चेंज हो जाएगे ये plus क्या हो जाएगा minus और ये minus क्या हो जाएगा plus clear? अब देखो R square R square से cancel A square A square से cancel तो E axis is equal to क्या हो गया? K Q multiply by 2 R A plus 2 R A केतना हो गया? 4 R A upon R square minus A square का whole square clear? अब क्या करें? इसको आगे solve कैसे करें? देखो डाइपोल है, ये electric डाइपोल है इसका एक डाइपोल मुमेंट होगा सब जानते हैं डाइपोल मुमेंट क्या होता है? P और इसकी direction की दर होती है? minus Q से plus Q की तरफ तो हमें जो formula बनाना है वो P की form में बनाना है तो यहाँ पर देखो हम क्या कर सकते हैं? थोड़ा से इसका manipulate करते हैं अपन 4 है इसको मैं लिख सकते हैं इसे अपन और यहाँ से मैंने R square बाहर निकाल लिया बच्चो R square common ले लिया common लेके बाहर निकाला तो R की power 4 हो गया है तो कि यहाँ square लगा हुआ है और common लेने का मतलब बतलब है डिवाइड करना है यहाँ से डिवाइड कर दो R square का डिवाइड करेंगे तो क्या जाएगा 1 और इधर A square में R square का डिवाइड करेंगे तो क्या जाएगा A square by R square का whole square clear अब यहाँ से R है यहाँ से R की power 4 है 4 कटकी क्या जाएगी 3 अब हमको यह पता है कि इलेक्रिक डाइपोल के दोनों चार्ज जो होते हैं बहुत पास-पास में होते हैं एक्च्वल में यह जो distance है 2A इस R के comparison में बहुत छोटी है ठीक है नहीं यहाँ 2A is very very less than R यहाँ here 2A is very very less than R therefore हम A square by R square को क्या मान सकते हैं बच्चों इसको negligible मान सकते हैं approximate 0 मान सकते हैं इसको ठीक है तो E axis is equal to क्या हो जाएगा जारा सोचो 2K अब देखो जहां से Q into 2A Q into 2A को क्या लिख सकता हूँ मैं P तो हो जाएगा 2KP by नीचे यह R की पाउर कितना बच्चा है 3 तो R cube और 1 minus A square upon R square क्या हो गया 0 तो 1 minus 0 1 1 का square 1 तो नीचे यह बचेगा तो यह अपना formula बन गया बच्चो E axis is equal to 2KP by R cube ठीक है तो electric dipole की axis पर किसी point पर electric field का formula क्या होता है E axis is equal to 2KP upon R cube अब यहाँ से साफ पता चल रहा है बच्चों कि जो electric field है यह जो axial point पर electric field है वो distance R के cube के inversely proportional है E axis proportional 1 upon R की power 3 तो अगर मैं ER graph बनाऊ E और R के बीच में ग्राफ बनेगा तो कैसा बनेगा बच्चों कैसा बनेगा X axis पर R ले लिया Y axis पर E ले लिया यह ग्राफ बन जाएगा distance बढ़ती जाएगी और field तेजी से क्या होता जाएगा decrease होता जाएगा clear तो क्या किया हमने सबसे पहले dipole के दोनों charges की point से अलग-अलग distance निकाली दोनों point charges का अलग-अलग field निकाला उनकी direction देखी direction के according हमने देखा कि दोनों opposite है तो minus कर दिया magnitude को उसको solve कर लिया answer आ गया यह जो resultant field आया बच्चों इसकी direction किदर होगी जड़ा बताईए देखो e plus जो है वो e minus से बड़ा है magnitude में तो जब e plus में से e minus less करेंगे तो resultant field किदर बनेगा e plus की तरफ बनेगा क्योंकि यह बड़ा है तो resultant field यहाँ पर कौनसी direction में आएगा e plus vector की direction में आएगा तो इस point पर जो resultant field है वो इधर की तरफ है और देखो क्या यही direction P vector की भी है क्या यही direction किसकी है P vector की तो हम यह भी कह सकते हैं कि axis पर जो field होता है वो electric dipole moment की direction में ही होता है तो यदि हम इस formula को vector form में लिखना चाहें किस form में लिखना चाहें vector form में तो कैसे लिखेंगे यहां लिख देता है E vector is equal to 2K P vector upon RQ ठीक है vector form में क्या लिखेंगे E axis vector is equal to 2K P vector upon RQ vector form यह बता रहा है कि E axis vector की direction P vector की direction में ही होगी ठीक है तो यह important derivation है बच्चो board के साब से इसको आपको learn करना चाहिए अब इस formula पर एक illustration देख लेते हैं आपन अब देखो बच्चो क्यूशन दिया है हमको कि minus 100 µ कुलाम है हमारे पास जिसके coordinates क्या है minus 10 mm 0 और plus 100 µ कुलाम है जिसके coordinate है plus 10 mm 0 हमें electric field calculate करना है कौन से point पर पहले question में है P point पर जिसके coordinate के है 2 m and 0 और दूसरा है Q point पर जिसके coordinate है 50 mm and 0 ठीक है तो देखिए कैसे करता है इसको सबसे पहले हम charges को x y plane में show कर देते हैं ठीक है यह x axis और यह y axis यह origin minus 100 µ कुलाम कहा रखा हुआ है minus 10 mm 0 पर तो minus 10 mm यह x axis का coordinate है y axis का coordinate कितना है 0 इसका मतलब यह x axis पर रखा हुआ है दोनों charges कहा रखे हुए x axis पर minus 100 कहा रखा हुआ है minus 10 mm यहां माल लेता हुआ यह तो minus 100 µ कुलाम है minus 10 mm पर और ये प्लस 100 µ कुलाम चार्ज है ये का रखा है प्लस 10 mm पर ठीक है तो यहां से साफ पता चल रहा है बच्चों कि दोनों चार्जेस के बीच की डिस्टेंस कितनी हो गई 10 और 10 20 mm हो गई क्या हम इसको 2A मान सकते हैं ठीक है हमें फिल्ड कहा निकालना है पी पॉइंट पर पी पॉइंट भी कहाँ पर है एक्स एक्सिस पर है कितना मीटर दूर है दो मीटर दूर मालों ये पी पॉइंट है यहां पर इसकी लोकेशन कहाँ पर है दो मीटर दूर है कहां से ओरिजन से ओरीजन से, इसका मतलब डाइपूल के मिड़ पοइंट से, इसका मतलब यहां से और यहां की distance अपन r जिसको बोलते हैं, 2 meter मान सकते हैं r क्या हो गई वाचो टू मीटर, ठीक है? डाइपूल के मिड़ पॉईंट से point की distance r मानते हैं R पता चल गई, 2 A पता चल गई, Charges बतलब क्यूं पता है अपने को? Charge का Magnitude Charge का Magnitude कितना है? 100 µ· तो यहाँ पर क्या हम Direct Formula अप्लाई कर सकते हैं? Axis वाला, यह Axis से Dipole की तो Axis वाला Formula अप्लाई कर दो तो क्या था फॉर्मुला E axis is equal to 2 K P by R Q उसके लिए आपको पहले P निकालना पड़ेगा P क्या है Q into 2 A क्यों कितना है अपने पास 100 µ कुलाम 100 into 10 दिस टू पार माइनस 6 और 2 A कितना है अपने पास 20 mm 20 mm 10 दिस टू पार माइनस 3 यह तो आगई P की वेल्यू ठीक है R की वेल्यू कितनी रखोगे दे रखी है 2 meter यह काई में आएगा P किसमें आएगा कुलाम मीटर में ठीक है यूनिट का भी जाहन रखे और K हम जानते ही है क्या होता है क्या होता है ख्लियर अब 2nd Question करते है 2nd Question में कौन से point पर PhD निकालना है Q पॉयंट पर किया ये भी X-axis पर ह्या है क्योंकि इसका X coordinate दिया हूँ है Y coordinate 0 है इसका मतलब X-axis पर है यहाँ पर देखोское मैं इसी को P को क्या माल लेता हूं 1 बर क्यों माल लेता हूं और इसकी position कितना दूर है 50 mm 50 mm मतलब r अब कितना हो गया बच्चों 50 mm हो गया ठीक है तो अब formula लगा दें वापस क्या वापस अब हम axis वाला formula अपलाई कर सकते हैं कौन सा e axis is equal to 2 kp by r cube बोलो आसर बोलो कर दो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि वैसा ही question है लेकिन यहाँ पर बच्चों यह formula अब हम apply नहीं कर सकते हैं उसका reason क्या है उसका reason बहुत बड़ा है कि यहाँ पर देखो 2a की value कितनी आ रही है 20 mm r की value कितनी आ रही है 50 mm यहाँ पर 2a जो है वो r से बहुत छोटा नहीं है याद रखो यह formula हम कब apply करते हैं जब हम यह condition apply करते हैं 2a is very very less than r याद है 2a very very less than r होगा तभी यह formula apply कर पाएंगे नहीं तो नहीं कर पाएंगे यहाँ पर 2a 20 mm r 50 mm से बहुत छोटा नहीं होता है तो अपन यह formula apply नहीं कर सकते हैं तो क्या करें अब अपने को वापस वो जो basic formula है वो काम में लेना पड़ेगा कि plus q charge का field निकालो यहाँ से यहाँ तक की distance देखो plus q charge का अलग field निकालो minus q charge का अलग field निकालो और फिर निकालो उनका resultant निकालो तो या तो सुरू से वो ही method काम में लो या फिर हम यह कर सकते हैं कि यह condition apply करने से पहले बतलब यह जो तुमने derivation पड़ी है उसके दो स्टोप उपर चले जाना उसमें अपने याद करो formula क्या बनाया था इसके बाद हमने यह condition apply की थी तो हम यह formula लगा सकते हैं यहाँ पर अब आप second question करने के लिए यह formula काम में ले सकते हैं यह formula काम में नहीं लेंगे यह वाला formula काम में लेंगे ठीक है यहाँ पर value put कर देना कि अपन जानते ही है 9 into 10 to power 9 newton meter square per coulomb square r की जिएके क्या रखेंगे अब 50 mm मिली को हटा देना 10 to power minus 3 meter a अब यह ध्यान रखना a की value रखनी है 2 a की value नहीं रखनी है 2 a कितना है 20 mm a कितना होगा 10 mm मिली को हटा दो 10 to power minus 3 meter तो आपको यह values यहाँ पर put करनी है और answer निकालना है तो दोनों questions देने का aim यही था कि आपको पता रहे कि हम यह formula कब apply करेंगे और यह formula कब apply करेंगे जब 2 a is very very less than r हो तभी यह formula apply करेंगे यदि 2 a very very less than r नहीं है तो ऐसे questions में आप यह formula apply कर सकते हैं clear? तो इस वीडियो में बच्चों अपन ने dipole के axial line पर electric field की बात की अगले वीडियो में हम बात करेंगे dipole की equatorial line पर कितना field होता है ठीक है? Thank you